हेलो फ्रेंड्स तो चलिए आज फाइनली व्रत ख़त्म हुआ। आज से लहसुन प्याज खाना है, घर में पकाना भी है। तो चलते हैं, आज कुछ बनाने की तैयारी करते हैं क्योंकि आज हम लोगों को व्रत खोलना है, पारण करना है। तो सबसे पहले प्याज ही मैंने ले लिया है क्योंकि आज बहुत दिनों के बाद किचन में लहसुन प्याज बनेगा। नौ दिन हो गए, आज दसवां दिन है। तो देखिए मैं पहले प्याज, मैंने दो प्याज ले लिया है, इसको बारीक बारीक तड़के के लिए काट लूँगी। तो आप सोच रहे होंगे कि ये नहीं बताया कि क्या बनाएँगी। तो मैं बता देती हूँ कि ये प्याज जो कट रहा है वो आपने तो समझ ही गए होंगे आप लोग कि जो है ये पनीर के लिए ही कट रहा होगा। तो ये पनीर मैं काट रही हूँ पनीर के लिए ही, क्योंकि आज मैं kadhaipaneer बना रही हूँ। तो देखिए मेरा प्याज कट के तैयार हो गया है। तड़के के लिए मैंने दो प्याज काट कर बारीक बारीक रख लिया है। अब दो प्याज मैंने मोटा मोटा काट लेना है, तो ये भी मैं कट करके रख ले रही हूँ। और इसके बाद मैं टमाटर कट करके रख लूँगी। इसको हम बस ऐसे, इसका पार्ट हम अलग-अलग कर रहे हैं, इसको हमने चार पीसेस में ही काटे हैं। उसी तरीके से जैसे हम लोग चिली पनीर में कट करते हैं प्याज और शिमला मिर्च, वैसे ही कट कर लेंगे। अब बात यह है कि प्याज मेरी आँखों में बहुत ज़्यादा लग रहा है, तो इसको जो है मेरी आँख में प्याज बहुत लगता है, इसलिए मैं जल्दी का, काटती नहीं हूँ प्याज। और ये कुछ ज़्यादा ही लग रहा है प्याज आज हमारी आँखों में, क्योंकि बहुत दिन के बाद काटा है मैंने, तो प्याज ने तो पूरा मूड ख़राब कर दिया। अब देखिए टमाटर हमने कट करके रख लिया है, टमाटर भी हो गया है। ये टमाटर मैं पीसने के लिए डाल देती हूँ जार में। मैंने तीन टमाटर ले लिए हैं, इसको मैं प्यूरी बना लूँगी और जार में मैंने डाल दिया है। अब मैं दो टमाटर मोटा-मोटा कट करूँगी सब्जी के साथ में सौटे करने के लिए, और एक मैंने शिमला मिर्च ले लिया है, तो बस मैं शिमला मिर्च को भी मोटा-मोटा कट कर लेती हूँ और उसके बाद में पनीर कट कर लूँगी। और जब तक मैं ये सब्जियाँ कट कर रही हूँ फ्रेंड्स, तो आप लोग ज़रा हमें कमेंट करके बताया करिए कि आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगती है या नहीं अच्छी लगती है। किसी की रिप्लाई भी नहीं आती है, बहुत कम लोग हैं जो कमेंट करते हैं। और अगर कोई अलग से डिश आप लोगों की इच्छा है देखने की तो वो भी बताइए, वो मैं बना के डालूँगी अपने चैनल पे। तो देखिए टमाटर भी कट हो गया है, और जब तक मैं पनीर अपना कट कर रही हूँ तब तक अगर आपको जो है इस पारण वाले रेसिपी में थोड़ा भी इंटरेस्ट है तो प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को Subscribe कर दीजिए। जो लोग नए हैं वो Subscribe कर दें और जो लोग पुराने हैं वो प्लीज़ लाइक कर दें और कमेंट भी कर दें। तो चलिए पहले आगे चलते हैं। हमने ये पनीर कट करके रख लिया है और देखिए, पनीर हमारी मोटे मोटे पीसेस में मैंने काट लिया है। पनीर आप अपने अनुसार शेप दे के भी काट सकते हैं। जैसा शेप आपको पसंद हो, मुझे kadhaipaneer में ऐसा ही शेप पसंद है। मोटा मोटा तो मैं मोटा मोटा ही कट कर लेती हूँ। देखिए मेरी पनीर जो है कट के रेडी हो गई। इसमें हमने एक चम्मच हल्दी मिला दिया है और एक चम्मच लाल मिर्च मिला दिया है। अब इसको मैं मिक्स कर देती हूँ बाउल में। मिक्स करने के लिए रख देती हूँ आधे घंटे के लिए कि थोड़ा रेस्ट कर ले और इसका फ्लेवर आ जाए। अब आधा घंटा हो गया है। इस मैंने पैन में एक चम्मच ऑयल डाल दिया है। कोई भी वेजिटेबल ऑयल आप ले सकते हैं। उसमें मैंने डाल दिया है ये सारी सब्ज़ियाँ जो हमने रखी थी सौटे करने के लिए। ये धीरे धीरे सब्ज़ियाँ फ्राई होंगी और मसाले अपना फ्लेवर इन पनीर में और शिमला मिर्च की सब्जियों में छोड़ देंगे। तब तक मैं चलती हूँ उधर एक कढ़ाई ले लेती हूँ। उसमें मैंने डाल दिया है सरसों का तेल। आप कोई भी तेल डाल सकते हैं। उसमें तेल हमारा गर्म हो गया है। उसमें हमने डाल दिया है एक चम्मच जीरा, दो तेज़ पत्ते और एक कप प्याज जो हमने बारीक तड़के के लिए कट किया था। प्याज ब्राउन हो गई है, उसमें हमने डाल दिया है एक चम्मच पिसी हुई धनिया, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच हमने गरम मसाला। गरम मसाला मैं कम डाल रही हूँ और इसमें हमने डाल दिया है एक कप टमाटो प्यूरी और दो चम्मच हमने डाल दिया है इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। छोटे चम्मच से है, चाहे आप बड़े चम्मच से लें तो एक चम्मच डालें, मैंने दो चम्मच डाला है, छोटे छोटे चम्मच से लिया है। अब देखिए उसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच नमक। इन सब चीज़ों को डालकर मैंने अच्छे से भून लिया है, तेल ऊपर आ गया है। उसके बाद मैंने अपनी सब्जियाँ इसके अंदर डाल दी हैं। अब ये सब्जियाँ भी इसके साथ भुन गई हैं तो मैं अब इसमें डाल देती हूँ पानी। और देखिए सब आप पानी अपने अनुसार डालिए, मैं थोड़ा सा पानी आज इसमें डाल रही हूँ। ये मैंने मसाला रोस्ट करके रखा हुआ था, जो kadhaipaneer का मसाला आप रेसिपी में देख लेंगे, वही मसाला मैंने इसमें एक चम्मच डाल दिया है। सब्ज़ी मेरी पक रही है, इधर मैं चलती हूँ, तब तक कद्दू बना लेती हूँ। कद्दू के लिए मैंने कढ़ाई रख दिया है और उसमें हमने एक चम्मच मेथी का तड़का दिया है, लहसुन और हरी मिर्च डाल दिया है उसी में काट के बारीक बारीक, क्योंकि आज इसमें मैं कोई मसाला नहीं डालूँगी। कद्दू ये सिंपल ही खाते हैं सब लोग घर में, तो ये मैं सिंपल ही बनाऊँगी। तो तड़का मेरा हो गया है, मैंने इसमें कद्दू डाल दिया है। अब कद्दू को मैं चला देती हूँ और थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर दूँगी मैं। तो नमक मैं ऐड करती हूँ एक चम्मच और उसके बाद में मैं इसको दूँगी ढक। सब्जियाँ हमारी अब धीमे धीमे, एक बार मैंने तेज़ आंच पर इसको ढक दिया था। अब ये सब्जियाँ मेरी पानी छोड़ दी है कद्दू की, तो मैंने अब क्या किया है कि अब एक बार इसको मैंने खोल के चला दिया है। अब ये पकने वाला है, तो इसीलिए इसको मैं थोड़ी देर अभी फ्लेम तेज़ करके ही पकाऊंगी। ये देखिए कद्दू बिल्कुल तैयार हो गया है, इसको मैंने भून भी लिया है और ये मैं वापस से निकाल लेती हूँ।
देखिए मेरा कद्दू बिल्कुल तैयार हो गया है। चलिए तब तक मैं इधर चावल थोड़ा सा धुल लेती हूँ, थोड़ा सा मैं पुलाव बनाऊँगी आज। तो चावल मैंने धुल लिया है, अब इसको मैं थोड़ी देर के लिए भिगो के रख दिया है मैंने आधे घंटे के लिए। आधा घंटा हो गया है, मैंने कुकर में दो चम्मच घी डाल दिया है, तेज़ पत्ता डाल दिया है, लौंग चार पांच काली मिर्च और दो छोटी इलायची और थोड़े से काजू के टुकड़े, ये सब ऐड करके उसके बाद मैंने अपना जो आधे घंटे के लिए भिगो के रखा था चावल मैंने, वो मैंने कुकर में डाल दिया है। अब इन सब चीज़ों को मैं डाल के अच्छे से जो है चलाती रहूँगी। तो देखिए चावल मेरा थोड़ा सा मैंने दो मिनट के लिए भून लिया है, उसके बाद मैं इसको पानी डालकर बंद कर दूँगी। एक सीटी आएगा, एक सीटी आने के बाद क्योंकि मैंने चावल भिगो के रखा था तो तुरंत मैं इसका प्रेशर निकाल दूँगी। देखिए एक सीटी आ गया, मैंने तुरंत इसका प्रेशर निकाल दिया है क्योंकि मैंने वेट बिल्कुल नहीं किया है। देख लीजिए आपको मैं दिखाती हूँ, चावल मेरा बनके बिल्कुल तैयार हो गया है और ये चावल मेरा बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। आप देखिए चावल एकदम एक एक चावल खिला खिला है, ये देखिए कहीं से कोई चावल चिपक के नहीं आ रहा है इसमें। तो चलिए चावल भी बन गया है, अब हम आटा मार के रख लेते हैं और फटाफट पूड़ी निकालते हैं क्योंकि बहुत तेज़ भूख लग रही है और टाइम भी हो रहा है हमारा व्रत खोलने का। तो मैं आटा मार लेती हूँ जल्दी से और उसके बाद में देखिए आटा भी लगा लिया मैंने। चलिए पूड़ियाँ निकालते हैं। ये मैंने कल वाली कढ़ाई रखी थी ढक के कि बार बार धुलना ना पड़े, तो वही ऑयल था उसमें, तो वो मैंने खाली नहीं किया था, ऐसे ही रख दिया था। मुझे पता था कि सुबह फिर हमको पूड़ियाँ बनानी पड़ेंगी व्रत के लिए, पारण ख़त्म होगा तब। तो देखिए अब मैं छोटी छोटी लोइयाँ बना के पहले चार पांच पूड़ियाँ निकाल लेती हूँ क्योंकि मैं खाऊंगी और बेटी का व्रत है वो खाएगी, और अगर हम दोनों खाएंगे तो मेरा बेटा भी ज़रूर खाएगा। <laughs> तो हम लोग पहले तीन लोगों के लिए निकाल लेते हैं पूड़ियाँ और भूख बहुत तेज़ लग रही है तो चलते हैं जल्दी जल्दी पूड़ियाँ निकाल कर खाना निकालते हैं। तो पूड़ियाँ हमारी देखिए मैंने बेल के तैयार कर लिया है। अब चलिए इसको निकालते हैं कढ़ाई में। तो तेल भी हमारा इधर गर्म हो गया था क्योंकि हमने कढ़ाई रख दी थी गैस पर। तो ये देखिए हमने पूड़ियाँ डाल दी हैं कढ़ाई में और फटाफट इन पूड़ियों को हम निकाल लेते हैं। तेल अच्छे से गर्म था। पूड़ियों को हमेशा मीडियम और हाई फ्लेम पर जो है निकालिए तो अच्छे से आपकी सारी पूड़ियाँ फूल के आएंगी। और देखिए पूड़ी हमारी रेडी हो गई है फ्रेंड्स। तो चलते हैं अब हम ऐसे करके अपनी जो हमने पाँच छः पूड़ियाँ बेल के रखी हैं वो मैं निकाल लेती हूँ। और तीन लोगों के लिए इतनी पूड़ियाँ काफ़ी हैं क्योंकि हमने पुलाव भी बनाया है। तो ये देखिए मेरा तैयार हो गया है, ये पूड़ियाँ भी तैयार हो गई हैं और फटाफट मैं इनको निकाल लेती हूँ। उसके बाद करती हूँ प्लेटिंग। तो चलिए सलाद कट कर लेते हैं। पूड़ियाँ हमने निकाल के रख लिया है। अब हमने दो खीरा ले लिया है और टमाटर ले लिया है। तो अब मैं इन सब दोनों चीज़ों का इसमें मैंने प्याज नहीं लिया है क्योंकि अभी सुबह सुबह प्याज खाने का मन नहीं है बिल्कुल भी। तो खीरा कट कर लेती हूँ और टमाटर कट कर लेती हूँ और उसके बाद मैं प्लेटिंग करती हूँ। रायता बनाना था, मैंने सोचा था कि बूंदी का रायता बनाऊँगी, लेकिन बच्चों को बहुत ज़्यादा कोल्ड हो गया है, उनको खांसी भी आ रही है। तो मैं सोच रही हूँ, अपने मन में यही सोच रही हूँ कि अगर मैं रायता बना देती हूँ तो बच्चे खाएँगे ज़रूर। तो इसीलिए मैं रायता को यहाँ पे स्किप कर रही हूँ। अब मैं सिर्फ़ सलाद कट करूँगी, अगर मैं खाऊँगी तो बच्चे भी ज़रूर खाएँगे रायता, इसीलिए मैं नहीं खाऊँगी, नहीं तो बच्चों को नुकसान कर जाएगा। और सलाद कट हो गई है, थोड़ा सा काला नमक मैंने इस पर डाल दिया है, थोड़ा सा नींबू मैंने बहुत कम निचोड़ा है। और उसके बाद में चलिए सब्ज़ी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई थी तो हम करते हैं सब्ज़ी की प्लेटिंग। तो बताइए आपको हमारी सब्ज़ी कैसी लग रही है? अच्छी लग रही है? वैसे ये बनी बहुत टेस्टी है क्योंकि मैं लड्डू का भोग लगाने के लिए लेके जा रही थी, लेकिन अब इसमें लहसुन प्याज पड़ा था तो मैंने ये तो नहीं लगाया है उनको, लेकिन मेरे बेटे ने चख के बता दिया है कि जो है सब्ज़ी बन गई है। मैंने थोड़ी सी पनीर लड्डू के लिए अलग से निकाल लिया था तो मैंने उनको अलग से भोग लगा दिया है उसका फ्राई करके। तो देखिए पुलाव हम निकाल लेते हैं, सब्ज़ी हमने निकाल लिया है, प्लेट में कद्दू निकाल लिया है और पुलाव की खुशबू बहुत अच्छी आ रही है फ्रेंड्स। ये पुलाव भी बहुत अच्छा बन गया है। ये हमने मटर पुलाव नहीं बनाया है, मैंने ऐसे ही बनाया है। और देखिए ये पूड़ियाँ हमने दो रख ली हैं और सलाद रख लेते हैं। बताइए आपको कि हमारा खाना कैसे लगा। आज किस किस ने पारण किया था, किसका किसका नौ दिन का व्रत था, तो उन लोगों ने क्या बनाया है व्रत में और किस चीज़ से व्रत अपना खोला है, तो वो भी हमको कमेंट करके बताएँ। और ये थाली आपको कैसी लग रही है मेरी, बहुत सिंपल सी है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स हमारी वीडियो को लाइक कीजिए।